Hello and welcome back to Proxy Gyan. दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आपका Proxy Gyan के अंदर। मैं हूं आपका दोस्त, आपका एजुकेटर, आपका मेंटर प्रकाश द्विवेदी, और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Article 18। Yes, abolition of titles. आपको पता ही होगा Article 18 हमारे constitution का बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है और इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ही ज्यादा हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस है। ये इक्वलिटी को दर्शाता है और ये किस तरीके से इक्वलिटी को दर्शाता है, Article 14 टू Article 18 हमारे इक्वलिटी कॉन्सेप्ट को दर्शाता है। आ, तो वो हम देखेंगे किस तरीके से दर्शाता है। आखिर titles को हटा देने से लोग इक्वल कैसे हो जाएंगे, वो चीज हम डिस्कस करेंगे। क्या चीज इसके अंदर प्रोहिबिट है, वो चीज हम इसके अंदर डिस्कस करेंगे। Before starting the lecture, check out the full courses by Proxy Gyan, spoken English classes and entrance level classes आप यहाँ पे आ, ले सकते हैं Pendrive and Android courses की मदद से। Proxy Gyan डॉट कॉम में विजिट करके जरूर से आपको एक बार विजिट करना है इसके अंदर। चलिए स्टार्ट करते हैं लेक्चर को अपने। Abolition Of Titles का क्या मतलब है? Article 18 मैं बात करता हूं अगर 18 क्लॉज 1 की, no title not being a military और academic distinction shall be conferred by the state. तो कोई भी टाइटल आप नहीं ले सकते हैं इस तरीके से। अगर मैं आपको बात करता हूं जैसे कि Bharat Ratna Padma award can be use as a title, government ने इसको अभी रिसेंटली कहा था। अगर मैं कहता हूं करंट अफेयर्स की बात करता हूं तो ये करेंटली इशू है कि कुछ लोग क्या था, पद्म अवार्ड जिनको भारत रत्न अवार्ड मिल जाता तो वो अपने नाम क्या दे, भारत रत्न लगाते थे। तो इस तरीके से आप इस तरीके से नहीं ले सकते सचिन तेंदुलकर, ऐसा कहा जा सकता है, लेकिन आप अपने नाम क्या थे जिस तरीके से लगाते हैं ना, मिस्टर, सपोज आपका नाम है mister X Y Z, Mrs X Y Z, तो आप मिस्टर मिसेस की जगह ये नहीं लगा सकते भारत रत्न प्रकाश द्विवेदी या भारत रत्न एक्स वाई जेड। इस तरीके से आप ये चीजों को नहीं लगा सकते। जैसे कि मैं आपसे कहता हूं कि पहले के लोग होता हुआ करते थे ना कि राजा लगाते थे कि आ, अगर आप लोगों ने अंग्रेजों के नाम याद करे होंगे तो लॉर्ड जनरली उनका यूज किया जाता है, लॉर्ड डलहौजी हो गए, लॉर्ड विलियम बेंटिक। तो लॉर्ड क्या था एक तरीके से वो अपने, तो लॉर्ड क्या था एक तरीके से वो अपने नाम के आगे distinction लगाते थे। और वो ऐसा लग, क्यों लगाते थे, थोड़ा सा वो सुपीरियरिटी यहाँ पे झलक होती है कि यार हम आपसे सुपीरियर हैं। जैसे किसी को साने अकबर के टाइम्स की अगर मैं बात करता हूँ, मुगल एम्परर की बात करता हूँ, वहां पे बहुत ज्यादा उपाधि दिया जाती थी, आ, खाने खाने खाना, ठीक है, आप लोगों ने नाम सुना हो, खानों का खान जो है, खाने खाना नाम दे दिया जाता था और नाम उसके उपाधि दे दी जाती थी, ठीक है। राजा धीराज, राजा धीराज मतलब राजाओं के राजा, इस तरीके से उपाधि दे दी जाती थी। तो ये सारी उपाधियां अब बंद की हो गई, मतलब आप इस तरीके से उपाधि नहीं लगा सकते हैं, titles नहीं लगा सकते।
Article 18 clause 2, not is no, uh, citizen of India shall accept any title from the foreign state. Suppose कोई foreign state है, आपसे बहुत खुश है और आपको कोई टाइटल देना चाहता है, आपको कोई उपाधि देना चाहता है, तो आप उसे नहीं ले सकते हैं। काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आपको याद रखना होगा कि कोई भी titles आप इस तरीके से नहीं ले सकते हैं, एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं अगर आपको फॉरेन से आ रहा है तो। क्लियर हो गया पॉइंट। Now Article 18 clause 3, इसी का क्लॉज 3 क्या कहता है? No person who is not a citizen of India shall while he hold any office of profit of trust under the state except without the consent of president any title from the foreign state. Suppose कोई इंडियन सिटीजन ही नहीं है, बाहर से कोई सिटीजन आया है, कोई फॉरेनर है, इंडियन सिटीजन नहीं है। अब जो इंडियन सिटीजन नहीं है वो इंडिया की बात क्यों मानेगा? लेकिन अगर कोई बाहर से सिटीजन आया है लेकिन इंडिया के अंदर कुछ काम कर रहा है, office of profit में है, इंडिया से कुछ स्टेट के अंदर कुछ, अ, जगह जॉब में है या कुछ ऐसा काम कर रहा है जहां से उसको प्रॉफिट मिल रहा है, तो बिना president के अनुमति, बिना president से अनुमति लिए वो कोई भी टाइटल नहीं लगा सकता है। लॉर्ड, जिस तरीके से पहले अगर मैं इंग्लैंड में जनरली लोग लॉर्ड लगा लिया करते थे, ठीक है, तो वो इस तरीके से titles का यूज नहीं कर सकता है विदाउट परमिशन ऑफ president. अगर उसे प्रस-, अ, लगाना है तो परमिशन लेनी पड़ेगी president से। president से एक बार परमिशन ले लीजिए, फिर आप लगाइए, यूज करिए जितना आपको यूज करना है। क्लियर हो पॉइंट? चलिए 18 क्लॉज 4 देखते हैं। No person holding any office of profit of trust under the state shall without the consent of president accept any present, कोई भी उपहार नहीं ले सकता है। अगर कोई भी, अ, पर्सन जो है स्टेट के अंदर काम कर रहा है, office of profit में काम कर रहा है, ट्रस्ट में काम कर रहा है, तो बिना president के इजाजत के कोई भी प्रेजेंट इमोलूमेंट और office any kind form of under the foreign state से नहीं ले सकता है। क्लियर हो गया। सपोज एक आप कल को एक Ias ऑफिसर बनते हैं या आईपीएस ऑफिसर बनते हैं, तो आप फॉरेन से कोई भी फॉरेन की गवर्नमेंट जो है डायरेक्टली अगर आपको कुछ दे रही है या कुछ इस तरीके से, अ, पैसा दे रही है या कुछ गिफ्ट दे रही है कह लीजिए, तो वो आप नहीं ले सकते हैं। आपको पहले president से अनुमति लेनी होगी तब आप ले पाएंगे। क्लियर हो गया ये सारे पॉइंट आई थिंक आपको क्लियर होगा होगा। आर्टिकल जो है बाहर से दिखने में जितना आसान होता है अंदर से उतना ही टफेस्ट पार्ट बन जाता है। इसलिए हम एक एक पॉइंट को डिस्कस कर रहे हैं कि अगर आप दस, पाँच से सात मिनट या दस मिनट आर्टिकल को एक आर्टिकल के ऊपर देते हैं, डेफिनेटली उसके ऊपर कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आपका क्लियर हो जाएगा। बस आपको पाँच से सात मिनट हर एक आर्टिकल में देने हैं। अगर आप इस तरीके से कर, कर लेते हैं तो हंड्रेड परसेंट मैं श्योरिटी देता हूं कि आर्टिकल से रिलेटेड क्वेश्चन आपके बिल्कुल गलत नहीं होंगे। साथ में ही पॉलिटी के बहुत सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे इस आर्टिकल की मदद से, क्योंकि पॉलिटी एक फुल ऑफ आर्टिकल्स है। अगर आपको आर्टिकल्स अच्छे से समझ में आ गए मतलब आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, किसकी क्या पावर है, किसके क्या अधिकार है, किसकी क्या रिस्ट्रिक्शन है, ये सारी चीजें आपकी क्लियर हो जाएंगी। क्लियर? अब देखिए, अभी तक हमने जो डिस्कस किया है पिछले जो इक्वलिटी के अंदर, उसको एक बार हम रिवाइज करते हैं। Equality before the law, equal protection of law, article number comment section के अंदर बताना है। Prohibition of discrimination on the ground of religion, race, caste, sex, place of birth, article number comment section के अंदर बताना है। Equality of opportunity in public employment, ये किस आर्टिकल का पार्ट है, कमेंट सेक्शन के अंदर आप बताइए। Abolition ऑफ अनटचेबिलिटी किस आर्टिकल का पार्ट है, किस आर्टिकल के अंदर ये वर्ड है, ये आपको बताना है। Abolition Of Titles, चलिए ये तो आपको पता ही है, आज के अंदर हमने डिस्कस किया, तो इस सारे आर्टिकल्स का आपको बताना है। कुछ क्वेश्चन है आपके सामने, which article of the constitution abolish untouchability? अगर आपने हमारे प्रीवियस लेक्चर देखे तो आपको ये आंसर बन जाना चाहिए। क्वेश्चन Article 18, Article 15, Article 14 या फिर Article 17। कमेंट सेक्शन के अंदर बताना है आपको, वीडियो को पॉज करके इसमें से कौन सा होगा। Which article of the constitution abolish untouchability, कौन सा अनटचेबिलिटी को अबॉलिश करता है। Clear? Answer is D, that is article number 17। एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए, prohibition of discrimination on the ground of religion, race, caste, sex, place of birth is a fundamental right classified under, इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं, किस चीज के अंदर क्लासीफाई है? Right to option A, right to freedom of religion, right to equality, right against exploitation and D none of these. Comment section के अंदर फटाफट आंसर लिखिए जिससे मैं समझ पाऊँ कि आप लोग भी मेरे साथ पार्टिसिपेट कर रहे हैं। जितना आप पार्टिसिपेट करेंगे उतना आपका नॉलेज बढ़ेगा। तब, अ, और आज का लेक्चर हमारा यहीं पे समाप्त होता है। Thank you, thank you very much for the discussion. Video को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और।